नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, हम लोग Bihar SSC में अब तक पूछे गए सभी प्रश्नों का subject wise study कर रहे हैं। अभी तक हम लोग सत्रह सब्जेक्ट या चैप्टर का स्टडी कर चुके हैं। जो लोग नए जुड़े हैं वो प्ले लिस्ट में जाकर जरूर देखें। आज हम लोग यूएनओ और सभी अंतर्राष्ट्रीय एवं राष्ट्रीय संगठन से पूछा गया सभी प्रश्न देखेंगे, साथ में वीवीआई एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी बताएंगे जो परीक्षा में बार बार पूछा जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि यूएनओ यानी कि संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो यूएनओ का मुख्यालय है न्यूयॉर्क में, ठीक है। यूएनओ का मुख्यालय न्यूयॉर्क में। यूएनओ से दो तीन प्रश्न है जो कि इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में आता है। जैसे यूएनओ की स्थापना कब हुआ था? तो 1945 को हुआ था, 24 अक्टूबर 1945 को हुआ था, ठीक है। 24 अक्टूबर 1945 को यूएनओ की स्थापना हुआ था और इसी 24 अक्टूबर से यूएनओ दिवस यानी कि संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, आपको ध्यान रखना है। संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 अक्टूबर को मनाया जाता है, क्योंकि 24 अक्टूबर 1945 को यूएनओ की स्थापना हुआ था और यूएनओ का मुख्यालय न्यूयॉर्क हो गया, ठीक है। अब देखिए क्या तो 1945 में कुछ इंपॉर्टेंट संगठन है जिसकी स्थापना हुई, तो सबको एक साथ यहाँ पर देख लेंगे जिससे एग्जाम में क्वेश्चन आता है। जैसे एक तो हो गया यूएनओ और एक है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, इसकी भी स्थापना 1945 में हुआ था। यूनेस्को की स्थापना भी 1945 में हुआ था और खाद्य एवं कृषि संगठन की स्थापना 1945 में हुआ था। यानी कि चार हो गया है ना, यूएनओ, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, यूनेस्को और खाद्य एवं कृषि संगठन का स्थापना कब हुआ था? तो 1945 में हुआ था। तो ये सारे चीज़ें आपको याद रखना है। नेक्स्ट है कि संयुक्त राष्ट्र संघ में सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्यों की संख्या कितनी है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ में सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य है पाँच, ठीक है। टोटल सदस्य होता है पंद्रह और पाँच है अस्थायी सदस्य और दस है वो अस्थायी सदस्य, है ना। वो अस्थायी सदस्य की संख्या की कितनी है? तो दस देश है। अब ये पांच देश कौन कौन सा है ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। ये कभी ऑप्शन में दे देगा कौन सा है, उसमें से एक नहीं रहेगा, है ना। तो इसको कई बार घुमाकर है ना दो तीन क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। इसलिए सुरक्षा परिषद में जो यूएनओ का है उसमें पांच सदस्य देश जो है उसको याद रखना है कौन कौन सा है, ठीक है। तो वो कौन कौन सा है देखिए, एक है अमेरिका, ब्रिटेन, चीन और एक है फ्रांस और एक है रूस, ठीक है। ऐसे याद रखना है। इसको याद कैसे रख लेना है? तो एबीसी को फाड़ दो, है ना, ऐसे रख याद हो जाएगा आसानी से ना। एबीसी को फाड़ दो, एबीसी यानी अमेरिका, ब्रिटेन, चीन, फाड़ दो यानी फ्रांस और रूस। तो ये पांच सदस्य देश है, तो इसे ऐसे एक लाइन में याद रख लेना है, आपको याद रहेगा, ठीक है ना। एबीसी को फाड़ दो, ये यूएनओ का अस्थायी सदस्य देश है ना। एबीसी यानी अमेरिका, ब्रिटेन, चीन, फाड़ दो यानी फ्रांस और रूस, तो ऐसे याद रखना है आपको। नेक्स्ट है कि सार्क का दसवां शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो सार्क का दसवां शिखर सम्मेलन हुआ था कोलंबो में, ठीक है। और सार्क से और दो तीन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आता है, जैसे कि सार्क का स्थापना कब हुआ था? तो सार्क का स्थापना हुआ था 1985 में। और सार्क को ही न दक्षेस कहा जाता है। दक्षेस यानी दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन है ना, इसका फुल फॉर्म होता है सार्क का, है ना। सार्क का हो गया दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। इसकी स्थापना 1985 में हुआ था। कहाँ? ढाका में हुआ था, बांग्लादेश में। और इसके सदस्य देश से भी क्वेश्चन आता है कि पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सा सार्क का सदस्य देश नहीं है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे एग्जाम में आता ही आता है क्वेश्चन, ठीक है। तो सदस्य देश कौन कौन सा है वो आपको याद रखना है। अब इसमें सदस्य देश है सार्क का कितना है टोटल? आठ देश है, है ना। तो आठ देश वो कौन कौन सा है? तो वो है इंडिया, है ना, इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, मालदीव और एक है अफगानिस्तान, ठीक है। तो कितना हो गया यहाँ? तीन, दो, पाँच, छः और दो, आठ। तो आठ सदस्य देश है सार्क का, ठीक है। इसे याद ऐसे रख लेना है। देखिए इसको, देखिए बस याद रखना है, आईपीएस के बीबी ने माल पटाया, तो एक लाइन बना लेना, बस याद रहेगा, बस याद करने के लिए नहीं। तो आईपीएस हो जाएगा इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, बीबी यानी बांग्लादेश, भूटान, ने यानी नेपाल, माल यानी मालदीव, और पटाया या पटाया अफगानिस्तान या अफगानिस्तान, है ना, अफगानिस्तान हो जाएगा। तो ये आठ सदस्य देश है सार्क का। इससे क्वेश्चन आता है, इसलिए किसी न किसी तरह से इसे याद रख लेना है। और इसे दूसरे तरीके से भी, एक तो ये हो गया है ना, आईपीएस के बीबी ने माल पटाया, इसे याद रख लेना है, आठ सदस्य देश है। या तो इसको ऐसे रख सकते हैं कि सार्क के सदस्य देश जो है, सार्क का सदस्य देश जो है वो पीएनबी से बीमा करवाया, है ना। तो इस, इस तरह भी याद रख सकते हैं आप। देखिए पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका और ये फिर भूटान, इंडिया, मालदीव, अफगानिस्तान। तो इसे याद ऐसे रख लेना है कि सार्क के सदस्य देश जो है वो पीएनबी से बीमा करवाया। तो ये एक लाइन याद रख लेना है, आपको दोनों में से जो अच्छा लगे आप याद रखिए, लेकिन याद रखना है, ठीक है ना। तो सार्क का ये हो गया। और सार्क का मुख्यालय पूछा जाता है, तो सार्क का मुख्यालय कहाँ है? तो काठमांडू में है, है ना। इसे याद ऐसे रख लेना है। साका, है ना, साका, साका वो याद आ रहा है, एक फिल्म है ना दिल जले में था कि साका ना ही जिंदा पकड़ा सकता है ना ही मुर्दा पकड़ा सकता है, साका सिर्फ मार सकता है। वही है साका। साका यानी सार्क का काठमांडू, सार्क का मुख्यालय कहाँ है? काठमांडू है। तो ऐसे याद रख लेना इसको, सार्क का मुख्यालय कहाँ है? तो काठमांडू है, यानी साका। तो ये ध्यान रखना है, काठमांडू का नेपाल की राजधानी है। तो इतने सारे चीज़ें यहाँ पर याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट है कि सतत विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन 2002 आयोजित हुआ था। तो सतत विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन जो ये 2002 में ये कहाँ आयोजित हुआ था? तो ये दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में स्थापित ये हुआ था, आयोजित हुआ था, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे कि संयुक्त राष्ट्र जलवायु सम्मेलन जो है ये 2023 में कहाँ हुआ था? तो संयुक्त राष्ट्र जलवायु सम्मेलन इसको है ना कोप के नाम से भी जाना जाता है ना, C O P, conference of parties. तो कोप ये है जो 2023 में हुआ था वो 28वां था, है ना, कोप 28। ये कहाँ हुआ था? करंट अफेयर में आपको याद रखना है, ये करंट अफेयर की दृष्टि से ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि कोप 28 जो हुआ था वो दुबई में हुआ था, है ना। संयुक्त अरब अमीरात का एक सबसे बड़ा शहर है, है ना, दुबई, तो वहीं पर हुआ था कोप 28। और कोप 29 कहाँ होगा? यानी 2024 में जो कोप कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी जो 29 है ये कहाँ होगा? तो ये होगा अजरबैजान में, ये भी आपको याद रखना है। और संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी अबू धाबी है और संयुक्त अरब अमीरात का सबसे बड़ा शहर है दुबई, है ना। तो ये दुबई में 2023 में हुआ था और 24 में कहाँ होगा? तो कोप नाइन ट्वेंटी नाइन दो हज़ार चौबीस में अजरबैजान में होगा। नेक्स्ट है, विश्व खाद्य कार्यक्रम का मुख्यालय स्थित है। तो विश्व खाद्य कार्यक्रम का मुख्यालय है ये कहाँ है? तो ये विश्व खाद्य कार्यक्रम का मुख्यालय इटली में है, मतलब इटली के जो राजधानी है रोम, है ना, रोम में है ये। विश्व खाद्य कार्यक्रम का मुख्यालय कहाँ है? रोम में है। तो रोम कहाँ है? इटली में है। तो ये आपको याद रखना है। और खाद्य एवं कृषि संगठन जो है इसका स्थापना कब हुआ था? तो 1945 में हुआ था खाद्य एवं कृषि संगठन का स्थापना। और एक क्वेश्चन आता है कि विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? तो 16 अक्टूबर को मनाया जाता है, क्योंकि 16 अक्टूबर 1945 को ही इसकी स्थापना हुआ था। कृषि एवं खाद्य एवं कृषि संगठन का स्थापना हुआ था 16 अक्टूबर 1945 को। तो विश्व खाद्य दिवस 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट है कि विश्व खाद्य जो है कृषि एवं खाद्य संगठन की स्थापना कब हुआ था? तो इसकी स्थापना हुआ था 1945 में हुआ था ना, लेकिन ऑप्शन में क्या है 46 दिया हुआ है, ठीक है, लेकिन इसकी स्थापना 1945 में हुआ था, ये ध्यान रखना है, है ना। 45 अगर ऑप्शन में रहेगा तो 45 ही आंसर होगा। यहाँ पर 46 दिया यानी 46 में हो सकता है इसका शुरुआत हुआ होगा, लेकिन 1945, 16 अक्टूबर 1945 को विश्व कृषि एवं खाद्य संगठन की स्थापना हुआ था, ये आपको याद रखना है। इसके मुख्यालय रोम में है, इटली के रोम में है, और विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित देशों में से कौन ओपेक का सदस्य नहीं है? तो ओपेक का सदस्य इसमें चीन भी नहीं है और इंडोनेशिया भी नहीं है, ठीक है। इसमें ओपेक का सदस्य जो है तो इसमें भी ऑप्शन में क्या है, एरर है ना। यहाँ अल्जीरिया और यूएई है, लेकिन चीन भी ओपेक का सदस्य नहीं है और इंडोनेशिया भी ओपेक का सदस्य नहीं है। देखिए ओपेक का कुल 14 सदस्य देश है, ठीक है। अब 14 में कौन कौन सा है उसे ध्यान रख लीजिए, आपको किसी भी तरह से क्वेश्चन पूछेगा तो आप बना सकते हैं।
ओपेक में है चौदह सदस्य देश है। देखिए एक है सऊदी अरब, अल्जीरिया, ईरान, इराक, ये चार हो गया है ना। फिर समझिए, Saudi Arab, Algeria, Iran, Iraq, Kuwait, Angola, ये छः हो गया। फिर है इक्वाडोर, संयुक्त अरब अमीरात, नाइजीरिया, लीबिया, ये हो गया दस तक, दस हो गया। फिर वेनेजुएला, गेबोन, गिनी और कांगो, तो ये टोटल चौदह देश है, ठीक है। ओपेक का चौदह सदस्य देश है। एक बार फिर से समझ लीजिए, Saudi Arab, Algeria, Iran, Iraq, Kuwait, Angola, Ecuador, संयुक्त अरब अमीरात, नाइजीरिया, लीबिया, वेनेजुएला, गेबोन, गिनी और कांगो, तो ये चौदह सदस्य देश है ओपेक का। अब ओपेक की स्थापना कब हुआ था, ये भी क्वेश्चन आता है। तो ओपेक का स्थापना हुआ था 1960 में। ओपेक का मुख्यालय कहाँ है, ये ज़्यादा रिपीट होता है क्वेश्चन, आपको ध्यान रखना है। ओपेक का मुख्यालय वियना में, ऑस्ट्रिया की राजधानी है वियना, तो ओपेक का मुख्यालय है ऑस्ट्रिया के वियना में है। नेक्स्ट है question number eight. Question number eight में है कि चौदहवां दक्षेस शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो चौदहवां दक्षेस शिखर सम्मेलन हुआ था नई दिल्ली में। और दक्षेस ये क्या है, सार्क को ही दक्षेस बोला जाता है ना, सार्क को दक्षेस बोला जाता है। देखिए सार्क जो है इसको दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन इसको बोला जाता है, सार्क है ना। सार्क का फुल फॉर्म क्या हो जाता है, साउथ एशियन एसोसिएशन है ना, फॉर रीजनल कोऑपरेशन, ये हो गया सार्क का फुल फॉर्म, यानी दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, इसे को दक्षेस भी कहा जाता है। यानी कि सार्क का चौदहवां जो शिखर सम्मेलन हुआ था वो नई दिल्ली में हुआ था, ठीक है। और आपको करंट में याद रखना है कि अभी जो फिर क्या हुआ, लास्ट जो हुआ इसका अंतिम और अठारहवां जो शिखर सम्मेलन हुआ था सार्क का वो 2014 में हुआ था। उसके बाद से फिर नहीं हो रहा है ना, कैंसिल हो जा रहा है किसी वजह से, अभी नहीं हो रहा है। यानी कि 2014 में इसका लास्ट हुआ था, नेपाल के काठमांडू में हुआ था। अंतिम अगर पूछा जाए कि अंतिम बार सार्क का सम्मेलन कब हुआ था, तो 2014 में कहाँ हुआ था, नेपाल के काठमांडू में हुआ था, तो ये ध्यान रखना है। और सार्क का स्थापना कब हुआ था, 1985 में हुआ था। सार्क का मुख्यालय कहाँ है, तो साका यानी कि सार्क का काठमांडू में। और इसका सदस्य देश कौन सा है, तो इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, मालदीव, अफगानिस्तान, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है यूएनओ संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है। देखिए यूएनओ ने काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होते रहता है और हमेशा रिपीट होता है, कोई भी एग्जाम दीजिए और भविष्य में हमेशा क्वेश्चन आते रहेगा। तो यूएनओ से क्वेश्चन हमेशा आता है, ये ध्यान रखना है। इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आए सबको रट के रखना है ना। तो यूएनओ का मुख्यालय पूछा है तो यूएनओ का मुख्यालय कहाँ है, तो न्यूयॉर्क में है। यूएनओ की स्थापना कब हुआ, तो 24 अक्टूबर 1945 को, और 24 अक्टूबर से संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है, ठीक है।
और अच्छा न्यूयॉर्क में एक और इम्पोर्टेंट का मुख्यालय है, ठीक है ना, एक यूएनओ का मुख्यालय हो गया और एक है यूनेस, यूनिसेफ, यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ है? तो वो भी न्यूयॉर्क में, ठीक है। अच्छा यूएनओ से एक और करंट अफेयर में याद रख लीजिए कि यूएनओ का महासचिव अभी कौन है, तो वर्तमान में यूएनओ का महासचिव एंटोनियो गुटरेस है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य नहीं है? तो देखिए फिर वही क्वेश्चन आया ना कि यूएनओ का जो अस्थायी सदस्य देश कितना था, पाँच, ठीक है, पाँच सदस्य वो कौन कौन सा था, तो ए बी सी है ना को फार दो, तो ये आपको याद करवाए थे, यानी अमेरिका, ब्रिटेन, चीन, फ्रांस और रूस। तो अब इसमें से कौन सा नहीं है, देखिए ये जो स्पेन है नहीं है ना, ए बी सी को फाड़ दो में स्पेन नहीं है, यानी कि इसका आंसर हो गया स्पेन, ये अस्थायी सदस्य देश में नहीं है। बाकी अमेरिका, चीन, फ्रांस ये सब है। तो ऐसे आपको याद रखना है, तो आप किसी तरह क्वेश्चन पूछेगा तो आप आसानी से बना देंगे। नेक्स्ट है वन टू थ्री समझौता से संबंधित है, तो ये वन टू थ्री यानी एक सौ तेईस ये किससे संबंधित ये समझौता है, तो ये परमाणु समझौता से संबंधित है, ठीक है। देखिए ये क्या हुआ था, यह समझौता अमेरिका के परमाणु ऊर्जा अधिनियम उन्नीस सौ चौवन की धारा एक सौ तेईस के तहत किया गया है। नेक्स्ट है कि जलवायु परिवर्तन पर समिट कहाँ हाल ही में हुआ, तो जलवायु परिवर्तन पर समिट हाल ही में कहाँ हुआ, तो ये हुआ था, देखिए ये, ये तो क्वेश्चन पूछा हुआ है दो हज़ार दस में, ठीक है, लेकिन आपको करंट में, करंट अफेयर में याद रखना है, इनमें से कोई नहीं यहाँ पर आंसर है, यहाँ पर आंसर इनमें से कोई नहीं है, आपको करंट अफेयर में याद रख लेना है, जो कि आपके एग्जाम दो हज़ार चौबीस में होने वाला है उसमें काम आएगा कि संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन दो हज़ार तेईस में कहाँ हुआ है, तो दो, ये हुआ था दुबई में, है ना, जो कोप ट्वेंटी एट के नाम से जाना जाता है, ये दुबई में हुआ था। और कोप ट्वेंटी नाइन जो है वो अजरबैजान में होगा, यानी दो हज़ार चौबीस में, तो ये ध्यान रखना है। और यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, जैसे कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की स्थापना कब हुआ था, है ना, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की स्थापना कब हुआ था, तो पाँच जून उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था, ठीक है, पाँच जून उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। और कहाँ हुआ था, तो ये हुआ था केन्या की राजधानी नैरोबी में हुआ था, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और यहाँ से दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट पूछा जाता है यहीं से, जैसे कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की स्थापना जो पाँच जून उन्नीस सौ बहत्तर को हुआ था ना, तो पाँच जून से पूछा जाता है ना कि विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है, तो यहीं से आया है ये पाँच जून है, पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। और एक क्वेश्चन आता है कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की मुख्यालय कहाँ है, तो ये है केन्या की राजधानी नैरोबी में, क्योंकि इसकी स्थापना जो है ना नैरोबी में ही हुआ था, तो इसका मुख्यालय कहाँ है, तो यूएनईपी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय केन्या के राजधानी नैरोबी में है, ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट है कि यूएनओ की आधिकारिक भाषा कितनी है, तो यूएनओ की आधिकारिक भाषा है छः, ठीक है। अब छः है कौन कौन, तो देखिए वो है एक फ्रांस है, और एक है रसिया और एक है अरबी और अंग्रेजी, है ना, अरबी और अंग्रेजी, एक है चीनी भाषा है और एक है स्पेनिश, ठीक है। तो इसे याद रख लेना है, है ना। ये छह भाषा है, फ्रांस, रसिया, अंग्रेजी और अरबी, चीनी और स्पेनिश, इसे याद रख लेना है। फ्रेक्स, है ना, फ्रेक्स ऐसे याद रखना है एक शब्द, फ्रेक्स यानी छह भाषा है, फ्रांस, रसिया, अंग्रेजी, अरबी, चीनी और स्पेनिश भाषा है। ये यूएनओ की आधिकारिक भाषा है छः, ठीक है। तो ये ऐसे याद रख लेना है इसको। यूएनओ की स्थापना कब हुआ था? 24 अक्टूबर 1945 को हुआ था। मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क में है। और अच्छा, यूएनओ का एक और क्वेश्चन आता है, यूएनओ का जो एक सौ तिरानवा सदस्य यानी कि सबसे अंतिम सदस्य देश इसका कौन सा है? तो वो है दक्षिण सूडान। यूएनओ का अभी टोटल कुल सदस्य देश कितना है? एक सौ तिरानवे है। और तो एक सौ तिरानवा जो सदस्य था वो कौन है? वो दक्षिण सूडान है। यूएनओ का वर्तमान में महासचिव कौन है? तो एंटोनियो गुटरेस है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश आसियान का सदस्य देश नहीं है? तो आसियान का सदस्य देश नहीं है ये बांग्लादेश, ठीक है। अब देखिए आसियान का सदस्य देश है कौन कौन सा, तो ये ध्यान रखना है, तभी तो आप इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो आप आसानी से टिक कर देंगे, ठीक है। तो आसियान का सदस्य देश टोटल कितना मालूम? दस है, ठीक है। अब है कौन कौन दस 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 जो है वो है देखिए कंबोडिया है, ठीक है। दस देश याद रखना है आपको, कंबोडिया, म्यांमार, उसके बाद सिंगापुर, इंडोनेशिया, मलेशिया और फिर है मलेशिया के बाद है ब्रुनेई, फिलीपींस, लाओस, थाईलैंड और एक वियतनाम, ठीक है। ये दस देश है, ठीक है। वो आसियान का सदस्य देश है, है ना। दो ये हो गया, तीन दो पाँच, पाँच तीन आठ और दो दस। इसे याद कैसे रखना है? देखिए इसे याद रखना है, एक लाइन याद रख लेना है, आप कॉपी में नोट कर लीजिएगा कि आसियान के जो सीएम, आसियान के सीएम, आसियान के सीएम है ना, आसियान के सीएम का सिम और बीपीएल टीवी खो गया, ठीक है। इसे एक लाइन लिख लेना है, आसियान के सीएम का, है ना, आसियान के सीएम का सिम और बीपीएल टीवी खो गया। तो आसियान के सीएम, सीएम से हो गया कंबोडिया और म्यांमार, सिम यानी कि Singapore, Indonesia, Malaysia, BPL TV, BPL यानी हो गया ब्रुनेई, फिलीपींस और लाओस, टीवी यानी थाईलैंड और वियतनाम। तो ये दस देश है, इसे याद रखना है। कोई भी एग्जाम देते हैं अब वहाँ एग्जाम को क्वेश्चन ये बनता है, चाहे रेलवे, एसएससी, बिहार का कोई भी एग्जाम हो तो ऐसे क्वेश्चन आता है। तो इसलिए इस तरह ये दस देश जो है और जो सार्क का जो देश था आठ देश, तो वो सब क्या है याद रखना है कि सार्क के कितने सदस्य देश है, कौन कौन सा है और आसियान के कौन कौन सा है, तो ये आपको याद ही रखना है, ठीक है। अब रही बात, ये देश हो गया। अब रही बात कि आसियान की स्थापना कब हुआ था, तो आसियान जो संगठन है इसका स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था। आसियान सड़सठ है ना, आसियान सड़सठ, आसियान की स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था। और आसियान का मुख्यालय कहाँ है? तो इंडोनेशिया के जकार्ता में है। आसियान का मुख्यालय इंडोनेशिया के जकार्ता में है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कि विश्व आर्थिक फोरम की वार्षिक बैठक का स्थल दावोस कहाँ पर स्थित है? यानी दावोस कहाँ है? तो दावोस है ये, ये स्विट्जरलैंड में है, ठीक है, स्विट्जरलैंड में है दावोस, ठीक है। अच्छा, स्विट्जरलैंड की राजधानी कहाँ है? तो स्विट्जरलैंड की राजधानी बर्न। देखिए स्विट्जरलैंड के जेनेवा में कई जो संगठन है ना उसका मुख्यालय भी है ना जेनेवा में। तो आपको कभी कंफ्यूजन हो जाता है कि जेनेवा कहीं राजधानी तो नहीं है, तो आपको याद रखना है स्विट्जरलैंड की राजधानी है बर्न। इसे याद कैसे रखना है? देखिए स्विट्जर, यहाँ जर है ना, तो इसका राजधानी क्या है? बर्न। बर्न माने क्या होता है? तो बर्न मतलब होता है, इंग्लिश एक वर्ड है वर्न, वर्न मतलब होता है जल, जलना, ठीक है, जलना यानी जरना, ठीक है, देहाती भाषा में बोलते हैं जरना। तो ये जर जो है ये बर्न है ना, दोनों सेम है, है ना, बर्न मतलब जरना। तो स्विट्जरलैंड की राजधानी बर्न हो गया, तो ये आप कभी भूलेंगे नहीं, ठीक है, तो ऐसे ध्यान रख लेना है। और रही बात कि विश्व आर्थिक जो फोरम है यानी कि विश्व आर्थिक मंच की स्थापना कब हुआ था? तो विश्व आर्थिक फोरम की स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था और इसका मुख्यालय कहाँ है? तो जेनेवा में है, तो ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन ब्रिक का राष्ट्र नहीं है? तो यानी ब्रिक जो है अब एक सदस्य और इसमें जुड़ गया कौन? साउथ अफ्रीका, तो ये बन गया ब्रिक्स। तो ब्रिक्स का राष्ट्र इसमें कौन सा नहीं है? देखिए ब्राज़ील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका है ना, तो ब्राज़ील है इसमें, लेकिन ये ब्रिटेन नहीं है ना, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ब्रिटेन, ठीक है। ब्राज़ील, रूस, इंडिया, चीन और साउथ अफ्रीका है, तो इसमें ब्रिटेन ये सदस्य जो ब्रिक्स का नहीं है। अब ब्रिक्स के भी यहाँ से भी दो तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो ब्रिक्स का जो सदस्य देश है पहले याद रखना है कि कौन सा पूछ लेगा ब्रिक्स सदस्य नहीं है, ठीक है। तो याद रखना है ना, ब्रा, ये ब्राज़ील है, ठीक है, ज़्यादातर पूछा जाता है यहीं से, ब्राज़ील या तो साउथ अफ्रीका से, ये ध्यान रखना है। ये दोनों बी से कन्फ्यूजन होता है क्योंकि ब्राज़ील भी ब्रिटेन होता है बी से, तो ये ध्यान रखना है, ब्राज़ील है ये, फिर रूस है, इंडिया है, चाइना है और साउथ अफ्रीका है, ठीक है। साउथ अफ्रीका की जगह आपको श्रीलंका भी कन्फ्यूजन करने के लिए दे देगा, श्रीलंका कहीं ना हो जाए, तो आपको ध्यान रखना ये दक्षिण अफ्रीका है, लास्ट में ये जुड़ा था। तो ब्रिक्स के ये पाँच सदस्य देश हो गया। अब रही बात कि इसका स्थापना कब हुआ था, तो दो हज़ार नौ में हुआ था। ब्रिक्स का मुख्यालय कहाँ है? तो ब्रिक्स का मुख्यालय अभी तक स्थापित मतलब नहीं हुआ, ठीक है ना। ब्रिक्स बैंक का मुख्यालय अगर पूछे तो वो चीन के शंघाई में है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अब इसका सम्मेलन से क्वेश्चन पूछा जाता है ना, ब्रिक्स शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ, ये करंट अफेयर में क्वेश्चन आता है। तो जैसे कि 2023 में जो है वो पंद्रहवां ब्रिक्स का शिखर सम्मेलन हुआ था, तो ये कहाँ हुआ था? तो ये दक्षिण अफ्रीका में हुआ था, ठीक ना। ब्रिक्स अगर यहाँ लिखते हैं, ये ब्रिक्स। और एक चीज़ यहाँ पर ध्यान देना है कि जो सम्मेलन जो होता है ना ये सीरियल में होता है, है ना, ऑर्डर से होता है, यानी कि पहले अगर ब्राज़ील में हुआ, फिर अगला साल जो है रूस में होगा, फिर इंडिया में होगा, फिर चाइना में होगा, फिर अगले साल साउथ अफ्रीका में होगा, ठीक है। जैसे कि 2021 में हुआ था इंडिया में, फिर 22 में चीन में हुआ, 23 में साउथ अफ्रीका में हुआ। तो अबरी कहाँ होना चाहिए? तो अबरी ब्राज़ील में होना चाहिए, लेकिन संजोग से क्या ब्राज़ील में इस बार नहीं हो रहा है। 2024 का जो ब्राज़ील में नहीं हो रहा है, क्यों? ब्राज़ील से मना कर दिया है क्योंकि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन जो है 2024 में ब्राज़ील में होने वाला है, तो इसीलिए ब्राज़ील ने कहा कि दो दो महत्वपूर्ण जो सम्मेलन है हम नहीं कर पाएंगे, ठीक है ना, कि यानी कि ब्राज़ जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन हमारे यहाँ हो रहा है 2024 में, इसलिए ये ब्रिक्स शिखर सम्मेलन नहीं कर पाएंगे, तो वो मना कर दिया है। तो अब कहाँ होगा? तो रूस में होगा, यानी कि इसके बाद नंबर आता है किसका? रूस का, यानी कि 2024 का जी वो ये, ये ब्रिक्स शिखर सम्मेलन जो है ये कहाँ होगा? तो सोलहवां, सोलहवां होगा और ये रूस में होगा, है ना। तो ध्यान रखना है ये सीरियल से होता है, लेकिन इस बार रूस में होगा, ब्राज़ील में नहीं होगा। और दो क्वेश्चन यहाँ पर ध्यान रखना है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन जो है 2023 में कहाँ भारत में हुआ था और 2024 में ब्राज़ील में होगा, ठीक है। ब्राज़ील में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन होगा, इसलिए ब्रिक्स शिखर सम्मेलन ब्राज़ील में नहीं होकर रूस में होगा। नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र महासभा का कार्यालय कहाँ है, यानी कि यूएनओ का मुख्यालय पूछा जा रहा है, है ना, कार्यालय कहाँ है? तो यूएनओ का मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क में है, है ना। यूएनओ की स्थापना कब हुआ? 24 अक्टूबर 1945 को, इसलिए 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है। यूएनओ का वर्तमान महासचिव कौन है? तो एंटोनियो गुटरेस है। नेक्स्ट है सार्क की स्थापना कब हुआ था? तो सार्क का स्थापना हुआ था 1985 में, साका, है ना, सार्क का मुख्यालय काठमांडू, साका ऐसे याद रख लेना है ना। तो सार्क का मुख्यालय काठमांडू में है। और सार्क का सदस्य देश कौन सा है? इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, मालदीव, अफगानिस्तान, ठीक है। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि सार्क का सबसे अंतिम देश कौन सा है, तो या तो नया देश कौन सा है, तो वो सबसे अंतिम जुड़ा था अफगानिस्तान, ठीक है। इसे याद रख लेना है। कौन कौन सा देश है? इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, आईपीएस, है ना, बीबी यानी बांग्लादेश, भूटान, ने नेपाल, मालपटा यानी मालदीव, अफगानिस्तान, ये आठ सदस्य देश है सार्क का। नेक्स्ट है कि जी फिफ्टीन, जी पंद्रह एक समूह है, तो ये किसका समूह है? तो ये विकासशील देशों का एक समूह है, ठीक है। और जी फिफ्टीन की स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ नवासी में हुआ था। और इसका मुख्यालय कहाँ है? तो जेनेवा में है, स्विट्जरलैंड के जेनेवा में। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सी यूएन की एजेंसी नहीं है? तो यूएनओ की एजेंसी इसमें से नहीं है, ये है ना, आईसीआरसी नहीं है। बाकी डब्ल्यू एच ओ विश्व स्वास्थ्य संगठन है, यूएन का एजेंसी है। और ये क्या है, एफ ए ओ यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है ना, खाद्य एवं कृषि संगठन है, ये भी है यूएनओ का सदस्य और एजेंसी है। और ये अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन जो है आईएलओ, यह भी यूएनओ की एजेंसी है, यानी कि इसमें नहीं है कौन सा, तो I R I C R C ये नहीं है। तो इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर दो। नेक्स्ट है कि संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? देखिए ये क्वेश्चन कितनी बार ये रिपीट होता है ना, देखिए ये कहाँ कब कब पूछा गया, हमेशा ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होते रहता है। तो यूएनओ का मुख्यालय कहाँ है? तो न्यूयॉर्क में है, ये हमेशा याद रखना है ना। यूएनओ का मुख्यालय कहाँ है? तो न्यूयॉर्क में। यूएनओ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुआ था। वर्तमान महासचिव कौन है? तो एंटोनियो गुटरेस है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर है 22 कि यूएनओ का मुख्यालय कहाँ है? फिर यहाँ पूछा गया है यूएनओ का मुख्यालय कहाँ है, तो कहाँ है? यूएनओ का न्यूयॉर्क में है। यूएनओ का न्यूयॉर्क में है। और एक न्यूयॉर्क में और था ना किसका, यूनिसेफ है ना, यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ है? तो वो भी न्यूयॉर्क में है। नेक्स्ट है कि भारत यूएन का सदस्य किस वर्ष बना, यानी कि यूएनओ का सदस्य भारत कब बना था? तो जब 1945 में यूएनओ की स्थापना हुआ था, 1945 में ही भारत इसका सदस्य बन गया था, है ना। इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर एक। देखिए इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुआ था और भारत जो है इसका सदस्य बन गया था 30 अक्टूबर 1945 को बन गया था, ठीक है। और यूएनओ का अंतिम सदस्य देश कौन सा है? तो वो है दक्षिण सूडान, एक सौ तिरानवा देश है। कुल कितने सदस्य देश है? तो एक सौ तिरानवे। नेक्स्ट है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? तो अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय न्यायालय का मुख्यालय द हेग, यानी कि हेग है। और हेग ये कहाँ है? तो ये नीदरलैंड में एक शहर है। नीदरलैंड की राजधानी कहाँ है? तो एम्स्टर्डम है। और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना कब हुआ था? तो 1945 में हुआ था अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना। और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीश का कार्यकाल कितना होता है? तो वो 9 वर्ष होता है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है कि विश्व व्यापार संगठन को पहले कहा जाता था, तो विश्व व्यापार संगठन यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, तो इसको पहले गेट के नाम से जाना जाता था ना। इसका करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर दो, गेट के नाम से जाना जाता था। अच्छा, डब्ल्यू टी ओ की स्थापना कब हुआ, यानी विश्व स्वास्थ्य जो व्यापार संगठन है इसकी स्थापना हुआ था उन्नीस सौ पंचानवे में। अब उन्नीस सौ पंचानवे से एक और क्वेश्चन याद रख लेना है कि भारत में जो आम जनता के लिए इंटरनेट की शुरुआत कब हुआ था, तो उन्नीस सौ पंचानवे से ही हुआ था।
ठीक है। और डब्ल्यू टी ओ का मुख्यालय कहाँ है? तो ये जिनेवा में। देखिए यहाँ पर क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है मुख्यालय से, ठीक है। और कुछ ऐसे संगठन है, mahatvpurn sangathan है जिसका मुख्यालय है जिनेवा में है, तो आपको सभी को याद रखना है और सबको एक साथ आपको बताते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन इस टाइप का क्वेश्चन आता है, जैसे कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन यानी विश्व व्यापार संगठन, विश्व स्वास्थ्य संगठन और आईएलओ यानी कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, रेड क्रॉस और डब्ल्यूएमओ यानी कि विश्व मौसम विज्ञान संगठन और अंकटाड, ये सभी का मुख्यालय जिनेवा में है, ठीक है। फिर से समझिए, डब्ल्यू टी ओ है ना, डब्ल्यू टी ओ ये हो गया वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है ना, ये विश्व व्यापार संगठन हो गया। फिर है डब्ल्यू एच ओ यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन, और फिर है एक अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन और रेड क्रॉस का मुख्यालय भी जिनेवा में है, ठीक है। ये चार हो गया। और एक है विश्व मौसम है ना, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय भी जिनेवा में है और अंकटाड का मुख्यालय भी वो जिनेवा में है। तो ये छः का मुख्यालय अब जिनेवा में है, तो ये आपको याद रखना है, सभी से क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के अध्यक्ष बनने वाले पहले भारतीय थे, तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के अध्यक्ष बनने वाले पहले भारतीय थे डॉक्टर नागेंद्र सिंह। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? तो हेग में है। इसकी स्थापना कब हुआ? 1945 में हुआ था। नेक्स्ट है कि संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन किस वर्ष हुआ था, यानी कि यूएनओ की स्थापना कब हुआ? तो 1945 में हुआ था। नेक्स्ट है कि हरा सूचकांक विकसित किया गया है, तो हरा सूचकांक ये विश्व बैंक द्वारा विकसित किया गया है। अच्छा, विश्व बैंक की स्थापना कब हुआ था, ये क्वेश्चन आता है। तो विश्व बैंक और आईएमएफ यानी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, ये दोनों की स्थापना 1944 में हुआ था, ठीक है। अब देखिए विश्व बैंक या तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के ना, इसकी स्थापना किस सम्मेलन के तहत हुआ था, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के तहत हुआ था, विश्व बैंक और आईएमएफ की स्थापना हुआ था, तो ये ध्यान रखना है। और करंट अफेयर में याद रखना है आपको, विश्व बैंक का वर्तमान अध्यक्ष कौन है, तो अजय पाल सिंह बंगा है। विश्व बैंक का वर्तमान अध्यक्ष कौन है? अजय पाल सिंह बंगा। नेक्स्ट है कि भारत में नीति आयोग और संयुक्त राष्ट्र ने कब तक के लिए सतत विकास फ्रेमवर्क पर हस्ताक्षर किया, तो ये किए थे 2018 से 2022 तक के लिए, ठीक है। नीति आयोग और संयुक्त राष्ट्र ने 2018 से 2022 तक के लिए सतत विकास फ्रेमवर्क पर हस्ताक्षर किया। अब नीति आयोग यहाँ आया है, नीति आयोग से भी कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, वो कौन कौन सा है देखिए। नीति आयोग की स्थापना कब हुआ था, तो 1 जनवरी 2015 को हुआ था। एक आपको 1 जनवरी ने डेट सहित याद रखना है ना क्वेश्चन, क्योंकि यहाँ से थोड़ा सा सीरियस में पूछा जाता है कि आपको एक जनवरी डेट में आपको कन्फ्यूजन दे देगा ना, एक जनवरी 2015, एक जुलाई 2015 इस तरह से दिया। इसलिए आपको याद रखना है नीति आयोग की स्थापना एक जनवरी 2015 को हुआ था। और नीति आयोग का अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? तो नीति आयोग का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है, तो वर्तमान में श्री नरेंद्र मोदी जी हैं। और नीति आयोग का वर्तमान उपाध्यक्ष कौन है? तो सुमन बेरी है। नीति आयोग का वर्तमान सीईओ कौन है? तो सीईओ बी आर सुब्रमण्यम है। तो ये आपको याद रखना है इतने करंट अफेयर में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी कि एजेंडा 21 किससे संबंधित है? तो ये रियो डी जेनेरो सम्मेलन उन्नीस सौ बिरानवे से संबंधित है। और ये जो रियो डी जेनेरो सम्मेलन उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ था ये क्या है, ये किससे संबंधित है? तो ये पृथ्वी शिखर सम्मेलन है ना, पृथ्वी सम्मेलन है। अगर क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है ना कि प्रथम पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ था, तो उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ था। ये ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में हुआ था, ठीक है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट है कि विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है, यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ है? तो ये है जेनेवा में, है ना। डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ है? जेनेवा में। आपको याद रखना है जेनेवा में mahatvpurn sangathan को फिर एक बार रिवीजन करते हैं कि डब्ल्यूटीओ और ये विश्व यानी कि विश्व व्यापार संगठन हो गया ये, और विश्व स्वास्थ्य संगठन और अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, विश्व विज्ञान मौसम विज्ञान संगठन और अंकटाड रेड क्रॉस, ये सभी का मुख्यालय जिनेवा में है, स्विट्जरलैंड के जिनेवा में। डब्ल्यूटीओ की स्थापना कब हुआ था? यानी कि विश्व व्यापार संगठन की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट है कि सार्क का सबसे नया सदस्य देश कौन सा है? तो सबसे नया है ये अफगानिस्तान, है ना, सबसे नया नया है अफगानिस्तान। सार्क का सदस्य देश कितना है? टोटल आठ है। इसे याद कैसे रख लेना है, है ना, आ, ये याद रखना है। दो तरीका आपको बताएं, या तो एक याद रखना है आईपीएस के बीबी ने माल पटाया, या तो सार्क के सदस्य देश ने पीएनबी से बीमा करवाया, ठीक है। कौन कौन सा सदस्य देश है? जैसे कि आपका है इंडिया, है ना, इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका और बांग्लादेश, भूटान, नेपाल और मालदीव और अफगानिस्तान, है ना। सबसे लाटेस्ट कौन सा है? तो वो है अफगानिस्तान। सार्क की स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ पचासी में हुआ था। सार्क का मुख्यालय कहाँ है? तो साका, है ना, सार्क का काठमांडू। नेक्स्ट है कि यूएनओ का मुख्यालय कहाँ है? तो यूएनओ का मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, बिहार दरोगा में पूछा हुआ क्वेश्चन है, यानी कि Bihar SSC से यहीं तक क्वेश्चन पूछा हुआ था, ठीक है। अब बिहार दरोगा वाला क्वेश्चन आ रहा है ना, यानी कि अब तक जो है Bihar SSC में अब तक 31 प्रश्न पूछा गया था ये संगठन से, ठीक है। अब बिहार दरोगा का क्वेश्चन आ रहा है या बिहार पुलिस का भी आएगा तो वो सब भी चलिए देख लेते हैं ना। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन क्या है, सबका एक ही रहता है, इसलिए कोई भी पढ़िए बात बराबर है ना, क्योंकि जीके जीएस का क्वेश्चन आप रेलवे एसएससी और बिहार का कोई भी एग्जाम हो सबका एक ही पैटर्न एक ही सिलेबस रहता है। तो आप देख सकते हैं यूएनओ का अगर बात किया जाए तो यूएनओ का कितनी बार क्वेश्चन Bihar SSC में पूछा हुआ है और यहाँ बिहार दरोगा में भी देखिए कितनी बार क्वेश्चन आया हुआ है, बिहार पुलिस में भी पूछा हुआ है। तो सभी क्वेश्चन है ना यहाँ कभी इधर कभी उधर आते रहता है। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं जो कि एग्जाम में बार बार रिपीट होते रहता है ना, कुछ फेवरेट होता है सेटर का जो कि हर बार कोई भी एग्जाम हो वो क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है ना। तो वही सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर है। नेक्स्ट है कि तैंतीस देख लिए, चौंतीस देखते हैं दक्षेस, यानी दक्षेस को सार्क को दक्षेस बोला जाता है, यानी सार्क का वर्तमान सदस्य देश कितना है, सदस्य संख्या कितना है, आठ है ना। सार्क में कितना है तो टोटल अभी आठ सदस्य देश है, ठीक है। सबसे लाटेस्ट कौन सा है तो वो है अफगानिस्तान। नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र संघ को जो है राष्ट्र संघ के निम्नलिखित उद्देश्यों में से कौन सा सही नहीं है। तो पहला क्या है, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को प्रोत्साहन करना, ये सही है। विश्व में शांति सुरक्षा कायम रखना, ये भी सही है। और शांति भंग करने वाले देशों की सरकार को बर्खास्त करना, ये नहीं है, है ना। तो इसका आंसर तीन हो जाता है। बाकी है चौथा कि शस्त्रीकरण की स्पर्धा का अंत करना, ये भी सही है। नेक्स्ट है कि इनमें से कौन राष्ट्र संघ का अंग नहीं है, तो राष्ट्र संघ का यानी कि यूएनओ का जो है ये अंग नहीं है, ये विश्व स्वास्थ्य संघ जो है ये राष्ट्र संघ का अंग नहीं है। बाकी सभा, परिषद और सचिवालय ये राष्ट्र संघ का अंग है। नेक्स्ट है कि संयुक्त राष्ट्र का चार्टर कहाँ तैयार हुआ था, तो संयुक्त राष्ट्र का चार्टर ये सैन फ्रांसिस्को में तैयार हुआ था, ठीक है। अब सैन फ्रांसिस्को से एक क्वेश्चन और याद रहा आ रहा है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है ना कि गदर पार्टी का जो स्थापना वो कहाँ हुआ था 1913 में, तो सैन फ्रांसिस्को में हुआ था। या तो ये भी पूछ लिया जाता है गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ है, तो अमेरिका के ये सैन फ्रांसिस्को में है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, वर्ष जिसमें प्रथम पृथ्वी सम्मेलन आयोजित हुआ वह है, यानी कि प्रथम पृथ्वी सम्मेलन जो है वो कब हुआ था, उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ था। कहाँ हुआ था, तो ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में हुआ था। नेक्स्ट है कि संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है, तो यूएनओ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुआ था, इसलिए 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है, है ना। संयुक्त राष्ट्र जो संगठन है यानी कि यूएनओ है उसका मुख्यालय कहाँ है, न्यूयॉर्क में है। वर्तमान महासचिव कौन है, तो एंटोनियो गुटरेस है। नेक्स्ट है कि यूनेस्को का मुख्यालय स्थित है, तो यूनेस्को का मुख्यालय ये स्थित है कहाँ, पेरिस में है, ठीक है। आप देखिए इस तरह के दो क्वेश्चन आता है, आप अगर कुछ दिन अगर पढ़ना छोड़ देते हैं यदि थोड़ा सा ध्यान से हट जाता है ना तो कन्फ्यूजन हो जाता है, किसमें, एक यूनेस्को में और एक यूनिसेफ में।
ठीक है, यूनिसेफ में। तो ये दोनों को एक साथ यहाँ पर देख लेते हैं, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है और यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ है, ठीक है। देखिए यूनेस्को का मुख्यालय हो गया पेरिस और यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ है, तो वो है न्यूयॉर्क में, है ना, ये न्यूयॉर्क में है यूनिसेफ का मुख्यालय। तो इसे कभी कन्फ्यूजन ना हो तो थोड़ा सा इसमें थोड़ा सा रिलेट कर लीजिए इसे। देखिए यूने है ना, आयकर है ना, ये यूने में जो आयकर है, ये देखिए आयकर है ना, तो वो इसका मुख्यालय में भी आयकर है। देखिए पो में आयकर है ना, पेरिस है ना, आयकर वाला आयकर वाला ये होगा, ठीक है। देखिए दो ही चीज़ में कन्फ्यूजन होगा, यूनेस्को और यूनिसेफ हैं, या तो मुख्यालय कभी दिमाग में आ जाएगा पेरिस है या तो न्यूयॉर्क है, तो कन्फ्यूजन होगा, इसलिए यूनेस्को वाला थोड़ा सा आपको हिंट देगा, आपको हेल्प करेगा, ठीक है ना। आप कभी भी नेक्स्ट टाइम सेट लगाइएगा तो आपको देखिएगा ध्यान से ये हेल्प करेगा। You, UNESCO में आयकर जो है ना, यूनेस्को आयकर वाला ये पेरिस हो गया मुख्यालय उसका, ठीक है। और यूनिसेफ, यूनिसेफ का न्यूयॉर्क हो गया, यूनिसेफ का न्यूयॉर्क हो गया, तो ऐसे ध्यान रख लेना, ठीक है, तो ये याद रहेगा। और रही बात यूनिसेफ का मुख्यालय हो गया, यूनेस्को की स्थापना कब हुआ था, तो यूनेस्को की स्थापना 1945 में हुआ था और यूनिसेफ की स्थापना 1946 में हुआ था। इसे भी थोड़ा यहाँ रिलेट कर सकते हैं। देखिए देखिए यूनेस्को की स्थापना 1945 में हुआ था और जो उन्नीस सौ ये यूनिसेफ का 1946 में हुआ था। ये कैसे हुआ 1946 में? देखिए जब द्वितीय विश्व युद्ध जो समाप्त हुआ था ना, तो दूसरे द्वितीय विश्व युद्ध में काफ़ी क्षति पहुंचा था पूरे कई देशों में, तो उसमें जो बच्चे लापरवाह हो गए थे बेचारा, वो कुछ नहीं खाने पीने को मिल रहा था, तो उसकी स्वास्थ्य और खान पान के व्यवस्था करने के लिए ये यूनिसेफ का गठन हुआ था, ठीक है, यूनिसेफ का, यानी कि 1945 में द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हुआ था, तो समाप्त होने के बाद यानी कि 1946 में ये गठन संगठन ये गठित हुआ था, है ना, इसकी स्थापना हुआ था यूनिसेफ का। तो दो सौ उन्नीस सौ पैंतालीस में तो उन्नीस सौ उनचालीस से 1945 तक द्वितीय विश्व युद्ध ही चला था, तो यानी कि एक साल के बाद यूनिसेफ की स्थापना हुआ था, ठीक है। तो ऐसे रिलेट कर लेना है। क्वेश्चन ये भी पूछ लिया जाता है यूनिसेफ की स्थापना किससे संबंधित है, किस लिए हुआ था, तो ये जो 1945 में जो दूसरे विश्व युद्ध हुआ था उसमें जो बेघर लापरवाह बच्चे थे, है ना, तो वो उसके सहायता के लिए यूनिसेफ की स्थापना हुआ था। नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य देश है। तो देखिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य देश में आपको याद करवाए हैं, है ना, एबीसी को फाड़ दो, है ना, एबीसी को फाड़ दो, यानी कि अमेरिका, ब्रिटेन, चीन और फ्रांस और रूस। तो आप देखते हैं America, Britain, ABC, America, Britain, चीन, ये कहाँ है? तो देखिए इसमें तो ये पाकिस्तान हो गया, भारत है, इसमें नहीं होगा, है ना, ये यहाँ श्रीलंका आ रही है तो ये भी नहीं होगा। तो इसमें फ्रांस, रूस, जापान आ गया, ये जापान इसमें है नहीं, ये भी नहीं होगा। तो इसमें क्या है देखिए अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, ये है ना, you, UK जो ब्रिटेन में बोला जाता है, और फ्रांस, चीन, तो ये है ए, है ना, अमेरिका, ब्रिटेन, चीन, फ्रांस, रूस, तो ऑप्शन नंबर चार में है। तो इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर चार। नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट है कि N A F T A यानी कि नाफ्टा है, है ना, N A F T A NAFTA के सदस्य है। तो नाफ्टा के सदस्य देश जो है वो है अमेरिका, कनाडा और मेक्सिको। ये तीनों ने मिलकर इसकी स्थापना हुआ था। ये तीनों इसका सदस्य देश है, अमेरिका, कनाडा और मेक्सिको, ठीक है। अच्छा, नाफ्टा जो है इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो नॉर्थ, नॉर्थ अमेरिकन है ना, North American free trade agreement है ना, इसका फुल फॉर्म हो गया। और नाफ्टा की स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था, ये भी आपको याद रखना है। नाफ्टा की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था। नेक्स्ट है कि यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? आप देखिए यूनेस्को जैसे आया तो आयकर है ना, तुरंत दिमाग में आ गया आयकर वाला ही होगा, यानी आयकर वाला कहाँ है? ये पेरिस है ना। तो यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? पेरिस में है। और यूनिसेफ का न्यूयॉर्क में है। नेक्स्ट है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ है? तो हेग में है, ठीक है। और हेग जो है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय हो गया हेग में। और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना कब हुआ था? 1945 में हुआ था। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों का जो कार्यकाल कितना होता है? तो 9 वर्ष का होता है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आपका mahatvpurn sangathan से पूछा गया सभी प्रश्न होता है समाप्त। और कल से हम लोग Bihar SSC में खेल कूद से यानी कि स्पोर्ट्स से अब तक पूछा गया सभी प्रश्न देखेंगे। और पिछले वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि 2019 में भारत रत्न किनको किनको मिला, तो 3 लोगों को मिला था, प्रणब मुखर्जी, भूपेन हजारिका और नानाजी देशमुख को मिला था। और आज का क्वेश्चन है कि अस्थायी बंदोबस्त के जनक कौन थे, तो इसका आंसर आप कमेंट में दीजिएगा। और देखिए अस्थायी बंदोबस्त है, इस तरह से इसी तरह कन्फ्यूजन वाला है स्थानीय स्वशासन, तो अगर उसका भी जनक अगर जानते हैं तो वो भी आप कमेंट कर सकते हैं ना। तो ये आप कमेंट कीजिएगा ना, अस्थायी बंदोबस्त के जनक कौन थे। और एक चीज़ हमेशा याद रखना है कि आपकी मुस्कान एक अनमोल खजाना है, इसे छोटी-छोटी बातों में खोने ना दें। पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद दोस्तों।